असलम अलेकम गाईद वेलकम पे न्यू वुडियो और आप देख रहे हैं क्रेजी यूटू चैनल रियेक्ट वुडियो और आज जो रियेक्शन है वो है अच्छी वुडियो गे जो शुरू करते हैं वुडियो गे रेल गाड़ी छुका छुका रेल गाड़ी छुका छुक रेल गाड़ी छुका छुक अबे टिडे चुपो जा अम्मी रेल गाड़ी कब चलेगी चमने वानिये बेटा राम से बैड़ जाओ असलाम अलेकम दोस्तों हर सफर के एक मनजिल होती है और एक अरसे बाद वो मनजिल इतनी यादगार नहीं रहती जितना वो सफर अपनी यादें चोड़ जाता है If I'm Not Wrong, मेरे गुमान के मताबिक इस वीडियो को देखने वाले मेरे अकसर दोस्तों ने जिन्दगी में कभी न कभी ट्रेन पर सफर जरूर किया होगा तो आज की वीडियो भी इसी टॉपिक पर है ट्रेन स्टेशन के एक अजब ही कहित होती है कुछ एकसाइटमेंट, कुछ गवराहट और एक अंजान सी फिगर का एहसास दिल पर चाया होता है बहुत ही कोई खुशनसीब होते हैं वो लोग जो ट्रेन के लिए वक पर प्लैटफॉर्म पर पहुंचें और ट्रेन भी वक पर पहले से ही वहाँ पर मौँद हो वरना अकसर पता करने पर यही मालूम होता है यारे गाड़ी दोल रहा दा गंटा बाद आएगा बिल आखिर किस्वत में लिखे इंतजार के बाद आपकी ट्रेन अपने प्लैटफॉर्म पर तश्रीफ ले आती है उन्तालिस सी उन्तालिस सी यही है वई आजो वई आजो यही है ले उसमान यहाँ ले आओ आराम से आराम से आराम से रख भाई 20,000 का जूसर है पेसे तेरा बाब बेरेगा आजो बच्चो तुम इदर बेड़ जो तुम उदर बेड़ जो भाई आपकी यही सीट है क्यों आपके पास वी सी की टिकेट है कि नहीं भाई एतियादन बूछ रहो हुआ जी मेरी सीट है अगर आपने सबरो तामुल की प्रैक्टिस करनी है ना तो ट्रेन का सफर कर लो पहले ट्रेन के आने का इंतजार और फिर ट्रेन में बैठ कर ट्रेन के चलने का इंतजार अकसर सफर शुरू नहीं होता और लोग पहले से ही खाना शुरू कर देते हैं मलता काऊगे? नहीं नहीं बहुत शुक्री खा लो? अहिंही बहुत शुक्री आप कई hai आप कई अजीव आदमी आाँ इफ़ी बहुल प्यमिंट हो गई है अब एक बल बाई को क्यों पकड़ा दी? इश्तियाक के पपा वो देनी थी ना अब एक बल भई कहां से सेट हो गया वो तो डिराइवर है चलिए इश्तियाक के पपा है ओनर अब एक क्या कारण कर दिया तुने चल अभी मेरे को टेंशन ना दे फेमली के साथ होलिडेस पे जा रहा हूँ अभी टिरेन में नेट नहीं चला बाद में बात करीजी ओ अल्ला आफिस एलेक्ट्रोनिक्स का कारण और है मेरा आएशामंजिल पिशोब है दिलबर एलेक्ट्रोनिक्स के नाम से याउ बाई अला हम्दुलिल्ला साल की पूरी मारकट आपके बाई ने को पी है अब सोचे जरा फेमली के साथ थोड़ा इंजोय कर ले विकेशन्स के लिए लाओ और जा रहे हैं बच्चों के नानके के पास अच्छा अच्छा माशालो कॉल ड्रेंग, जूस, जूस, कॉल ड्रेंग अबू जूस प्योंगा जूस, अबू जूस तू पीले जूस में सारा सफर टोइलिट की तलब में रही हो नहीं भाई नहीं, नहीं बीना जूस एक तवील तारुफ के बाद बिलाखिर ट्रेंग अपने सफर पर रवाना हो जाती है और ट्रेंग के चलते ही हर कंपार्टमेंट से एक ही आवाज आती है सफर अगर लंबा है तो मेरा मशवरा है कि अपने साथ एक किताब, एक फुल चारजिंग वाला लैपटॉप और उसमें दो चार मुवीज और मुबाइल में डेटा पैकेज जरूर करा कर रख लेना ताकि वक्त असानी से पास हो जाए चोटे भाई, नाम क्या है आपका? शेरम यार शेरम भाई, आप इस सीट पे आजो क्यों हो खेरियत? यार वो टीटी आने वाला है तो मैंने का बच्चे को सुला दूँ ये बच्चा है? और अभी से क्यों सुला रहे हैं? अभी तो रात भी नहीं हुई अरे नहीं शेरम भाई, आप समझे नहीं इसकी टिकेट अंडर एज प्राइस पे है ना वो बारा साथ कम उमर बच्चे की टिकट नहीं होती वो दिलाई हुई है अभी सुला दूँगा तो ठीटी की नजर में नहीं आएगा अगर आपकी ट्रेन में रूम और दर्वाजे वाला हिसाब है तो तो ठीक है वरना साथ वाले कमपार्टमेंट में भी जो हलात होते हैं उनका आपको अच्छी तरा अंदाजा हो रहा होता है ट्रेन के सफर में एक रोता हुआ बच्चा जरूर होता है जो पूरा सफर चुप नहीं होता और रो रो कर सब का जीना हराम कर देता है इसी के बरक्स एक कमपार्टमेंट से एक अंकल के खासने की आवाज आती रहती है और वक्तन वक्तन चिप्स के पैकिट खुलने की आवाजें भी जारी रहती है जिन कमपार्टमेंट में फैमली जोती हैं उन में राह गुजर अफराद से परदे के लिए चादर का इस्तावाल होता है वाश रूम से वापसी पर अगर आप किसी गलत परदे में गुज़ जाओ तो बड़ी नादामत होती है और वाश रूम से याद आया ट्रेन के वाश रूम का तो अजीब दहशत वाला मनज़र होता है अब जब भी वाश रूम जाओ तो एक शक्त जिन्दगी से बिजार शकल बना कर जरूर पहले से दर्वाजे के साथ खड़ा होता है कभी अगर मजबूरन ट्रेन का वाश रूम यूज़ करना पड़ जाए तो एक मशवरा ये है कि अपना मुबाइल या और कोई कीमती चीज़ अपनी शेट की सामने वाली जेब में कभी न रखने कोई भी कीमती चीज़ अगर आपसे छूट गई तो सीधा पटरी पर गिरेगी कुछ लोगों को तो देखकर ऐसा लगता है कि वो ट्रेन में सिर्फ सोने के लिए आते हैं सफर चाहे पांच घंटेगा और चौबिस घंटेगा ये लोग सारा वक्त सोते रहते हैं बच्पन में जब घर वालों के साथ ट्रेन पर सफर करते थे और किसी स्टेशन पर ट्रेन रुकती थी और चाहे लेने के लिए बाबा ट्रेन सोतरते थे तो सबसे बड़ी टेंशन यही होती थी कि कहीं ट्रेन चलना पड़े अच्छा हर शहर और हर गाओं की स्टेशन की अपनी कोई निशानी होती है पर ग्जेंपल हैदराबाद पर अक्सर लोगों के रिष्टेदार उनके लिए बिर्यानी लेकर पहले से खड़े इंतजार कर रहे होते हैं मुल्तान आते ही सोहन हलवे बेचने वाले नजर आना शुरू हो जाते हैं खानेवाल स्टेशन का खोया बहुत मशूर है कोईटा के रास्ते में मच्च स्टेशन अपनी हलवा पूरी की वज़े से बड़ा मशूर है वैसे ट्रेन के सफर में सबसे अनोखा रास्ता तो कोईटा का है वो पहाडों से ट्रेन का गुजरना वो सुरंगें वो मट्टी से बने घर और किलियां यकीन जानो अलगी बात है बलोचस्तान की रास्तेगी सफर में एक अंकल आपके कमपार्टमेंट में ऐसे जरूर होते हैं जो सफर के पहले दिन तो कमपार्टमेंट में आपके साथ होते हैं लेकिन अगली सुबा जब आप उठते हो तो अंकल गायब हो जोगे होते हैं कब किस स्टेशन पे उतरे किसी को नहीं मालू कुछ लोग ट्रेन के सफर में सारी रात नहीं सोते और कुछ मेरे जैसे होते हैं जो गोड़े बेच कर सो जाते हैं अब ट्रेन में सोने पर अगर अगली सुबा आपकी आँख ना खुले तो कोई फिकर की बात नहीं है अंडे वाला आपको खुद उठा देगा कुछ जो शरम भाई सुबा होगी है लाहूर बस आने कुछ खारशी लोगों का तो मश्कला होता है एक डबे से दूसरे डबे जाना और ट्रेन के दर्वाजे पर खड़े रहना एक और अनोखा एक्सपिरियंस होता है जब आप किस हीट किसी ऐसे डबे में हो जिसमें कोई शादी की बाराद जा रही है अजीब ही तमाशा लगा होता है सबसे जादा मज़ा तो तब आता है जब आप अपने कजन्स या दोस्तों के साथ सफर कर रहे हैं वो रात को ट्रेन में लुडो खेलने का तो अपना ही मज़ा है कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बगए टिकट के पूरा सफर कर लेते हैं और इस फन के सबसे बड़े माहर होते हैं सबसे तकलीद दे अजमाईश तो वो होती है जब आप खर्चा करके करते रह जाते हो कि कब ये सफर खतम होगा लेकिन इन सारी तकालीफ और आजमाईशों से तंग होने के बजाए अगर हम गौर करें तो ट्रेन क्या हर सफर ही बड़ा खुबसूरत होता है खास तोर पर ट्रेन के सफर में हमें गौर और फिकर का अच्छा खासा टाइम मिल जाता है और हम जिंदगी को एक मुनफरिक नक्ता नजर से देख सकते हैं ट्रेन के अंदर बैटे हमें आबादियां और लोग गुजरते नजर आते हैं जब के इन अबादियों और लोगों के लिए हमारी ट्रेन वहां से गुजर रही होती है ट्रेन का सफर मुझे हमेशा इस ख्याल की याद दिलाता है कि हम अक्सर जो कहते हैं कि वक्त गुजर जाता है कहीं ऐसा तो नहीं कि वक्त अपनी जगा रहता है और हम इस वक्त के मुक्तलिफ खानों से गुजर रहे होते हैं इसी सोच पर आज के लिए शेयरम को अजाज़त दें मिलता हूं अगली वीडियो में अल्ला आफिस झाल आफिस वक्त के मुक्त बाता हूं